सब्सक्राइब कीजिए Lakhaipurtv चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए नई अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, वेलकम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Lakhaipurtv। मैं हूं आपका होस्ट Lakhaipuri और आज मैं बताने वाला हूं bel ke fayde के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बेल जो है गर्मी के मौसम में मिलने वाला फल है जो बेहतरीन दवा भी है। पका बेल को ऐसे भी खाया जाता है, इसका शरबत भी बनाया जाता है और कुछ आयुर्वेदिक दवाएं भी इससे बनाई जाती हैं। यह एसिडिटी, पेट की गर्मी, कब्ज़, डायरिया, Dysentery और पेट के कीड़ों को दूर करता है। तो आइए जानते हैं bel ke fayde और इस्तेमाल की पूरी डिटेल। बेल को हिंदी भाषी राज्यों में बेल के नाम से ही जाना जाता है, जो हमारे देश भारत के अलावा श्रीलंका, थाईलैंड, बांग्लादेश और दूसरे एशिया के देशों में भी पाया जाता है। इसे बेल, बिल्व, श्रीफल और अंग्रेज़ी में वुड एप्पल और एलिफेंट एप्पल भी कहा जाता है, जबकि इसका वानस्पतिक नाम ईगल मार्मेलस है। बेल जो है फाइबर रिच फ्रूट है। यह विटामिन्स, प्रोटीन और मिनरल्स से भरपूर होता है। आयुर्वेदिक दवाओं में बेल के फल और पत्तों का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। ये अब जानते हैं bel ke fayde. बेल के पत्ते शुगर लेवल कम करने में बेहद असरदार हैं। डायबिटीज़ के आयुर्वेदिक दवाओं में इसे ज़रूर शामिल किया जाता है। bel ke fal ke fayde. bel ke fal ke fayde जानने से पहले आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि कच्चे बेल और पक्के बेल दोनों की तासीर बिल्कुल अलग होती है। कच्चा बेल जो है एंटी डायरियल होता है, यानी दस्त को रोकता है, जबकि पका बेल लैक्सेटिव होता है, यानी कब्ज़ को दूर करता है। गर्मी के इस मौसम में पके bel ka sharbat पीकर आप खुद को कूल रख सकते हैं। पके बेल को ऐसे ही खाएं या फिर शरबत बनाकर भी पी सकते हैं। bel ka sharbat, इसका शरबत बनाने के लिए बेल के गूदे को पानी में मसल कर मोटी छलनी से छान लें और इसमें स्वादानुसार चीनी मिक्स कर दें। बस टेस्टी और हेल्दी bel ka sharbat तैयार है। पका बेल खाने या इसका शरबत पीने से पेट की गर्मी, एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी, सीने की जलन, गैस और कब्ज़ दूर होती है। यह शरीर को तरावट देता है। bel ka sharbat पीने से लू नहीं लगती है। बेल खाने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं और पेट में कीड़े होने से भी बचाता है। पके हुए बेल के इस्तेमाल से पाइल्स या बवासीर में भी फ़ायदा होता है। यह शुगर को कंट्रोल करता है। शुगर के लिए इसके पत्ते सबसे ज़्यादा इफेक्टिव हैं। बेल कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और हार्ट को हेल्दी और फिट रखने में भी मदद करता है। यह कार्डियो प्रोटेक्टिव और हार्ट टॉनिक है।
एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी होने से यह एंटी एजिंग का भी काम करता है, स्किन का रूखापन दूर करता है, या दिमाग को शांति देता है और ब्रेन टॉनिक का भी काम करता है। तो दोस्तों, ये थे बेल के कुछ खास फ़ायदे। अभी के इस मौसम में इसका इस्तेमाल कर फ़ायदा लीजिए। सावधानी, बेल का इस्तेमाल करते हुए कुछ सावधानी भी रखनी चाहिए, जैसे प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
Lakhaipurtv असली आयुर्वेद।
यह तो हो गई बेल की जानकारी, हम आपकी बारी। अगर अब तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे लोगों तक भी ये जानकारी पहुंच सके। नई वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की दी जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। कोई सवाल या कोई सुझाव हो तो कमेंट कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय आयुर्वेद।